Hi everyone, falling into your smile आपकी मुस्कुराहट पर फिदा है हम एपिसोड 21। तो आज का एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, लेकिन उससे पहले प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। तो गाइज़ हमने देखा था कि स्माइलिंग जो है वो अपने इंटरव्यू से पहले चैंग के साथ बात कर रही होती है और कहती है चाहे वो ताइलुन हो या हम में से कोई भी हो, अ, हम लोग का डायरेक्ट जो रिलेशन है वो फैंस के साथ होता है और वो हमसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रखते हैं। मुझे ऐसे लगता है हमारी इंडस्ट्री जो है डिज़र्व ही नहीं करती है चाहा जाना। जिस पर चैंग उसे कहता है कि एक बार मुझे आजमा कर देखो। यायो उसे कहती है कि मैं ये और बर्दाश्त नहीं कर सकती, ये किस किस्म का मजाक है, ये कोई बात है मजाक करने वाली। वो जाने वाली होती है कि चैंग उसे कहता है कहाँ जा, जा रही हो, अभी मेरी बात ख़त्म नहीं हुई है। और वो अब वापस आकर बैठती है और चैंग कहता है मैंने तुम्हें अभी इसी वक्त शादी करने को तो नहीं कहा जो तुम इस तरह का रिएक्शन दे रही हो। और वो कहती है कि आपको इस तरह, आप इस तरह कैसे कन्फेस कर सकते हैं, इतने स्ट्रेट वे में आप एक लड़की को कन्फेस कर रहे हैं। और चैंग कहता है अगर मैं और ज़्यादा अच्छे तरीके से पूछूं तो क्या तुम मान जाओगी, जिस पर यायो, यायो के पास कोई सवाल नहीं होता है। और चैंग कहता है मेरा दिल कर रहा है मैं इस वक्त ताइलुन और जैन यंग तुम्हारे बॉयफ्रेंड को उठाकर अच्छे से पटकूं। जिस पर यायो कहती है उनका इससे क्या ताल्लुक, और वो कहता है कि उन्होंने तुम्हारे दिमाग में मर्दों का इतना बुरा एक्सप्रेशन डाला है, इतना बुरा इंप्रेशन डाला है, मेरा दिल कर रहा है मैं उनको पीटूं। और अगर पहले मैंने सोचा था मैं तुम्हें प्रपोज बाद में करूँगा फाइनल्स के बाद, लेकिन अब मुझे डर लग गया है कि कोई और इस तरह का बंदा आ गया तो तुम जो बिल्कुल ही बुद्धि, बुद्धिज़्म की तरफ चली जाओगी और नन बन जाओगी। मैं अब मज़ीद वेट नहीं कर सकता, मैं तुम्हें अभी पूछूंगा। मैं तुम्हें फिर बता रहा हूँ कि मैं बहुत अच्छा इंसान हूँ, एक बार मुझे आजमा कर देखो। और यायो कहती है कि हम फाइनल्स तक वेट करते हैं, ये अच्छी बात होगी, वो अच्छा मौका होगा, अच्छी जगह होगी। और चैंग कहता है कि मैंने पहले ही कह दिया कि मैं इतना वेट अब नहीं कर सकता, मैं तुम्हें अपनी पसंद की लड़की को एक नन बनते हुए नहीं देख सकता, तुम्हारा दिमाग ख़राब है। और वो कहता है क्या ये मेरा वन साइडेड लव था, जिस पर यायो उसे कुछ कह नहीं पाती है। और चैंग उसे कहता है तो फिर तुमने मुझे मेरी ब्लाइंड डेट से मिलने को क्यों रोका। दोनों के पास कोई जवाब नहीं होता है, चंद लम्हे खामोशी में गुजर जाते हैं। और चैंग कहता है तो फिर क्या मुझे रिजेक्ट किया जा रहा है। यायो कहती है कि मैं ऐसी हिम्मत कैसे कर सकती हूँ कि आपको रिजेक्ट कर सकूँ। और चैंग कहता है तो फिर क्या मैं इसे हाँ समझूँ। यायो जो है आ, कुछ कह नहीं पाती है। और चैंग कहता है तुम्हें ना बस अब एक अच्छी खासी मार की ज़रूरत है। और यायो कहती है देखा यही आपका एटीट्यूड है, ऐसे लगता है आप टीम लीडर हैं, मेरे फादर हैं, आप बॉयफ्रेंड की तरह नहीं लगते। जिस पर चैंग जो है वो स्माइल करता है और उसका हाथ पकड़ लेता है। यायो बस देख कर रह जाती है और चैंग कहता है कि ये बॉयफ्रेंड की तरह लगता है या नहीं लगता, ये तुम्हें कैसे पता चलेगा अगर तुम इसको ट्राई ही नहीं करोगी। फिर कह रहा हूँ एक बार मुझे आजमा कर देखो।
यायो अपने हाथ को देखती है जिसके हाथ में छोटा सा लग रहा होता है। चैंग कहता है मैं तुम्हें दो घंटे देता हूँ, नौ बजे मुझे इसका जवाब चाहिए। आ, वो पूछती है नौ बजे क्यों, जिस पर वो कहता है कि भाई मैं देखना चाहता हूँ मुझे चैन की नींद मिलेगी या नहीं मिलेगी। इसके बाद चैंग इंटरव्यू के लिए चला जाता है। थोड़ी देर बाद स्माइलिंग जो है वो भी इंटरव्यू के लिए आ जाती है और वो काफ़ी दूर होकर चैंग से बैठती है, जिसे वहाँ बैठे सभी रिपोर्टर्स जो हैं वो नोटिस कर लेते हैं कि ये दोनों काफ़ी अलग अलग बैठे हैं। स्माइलिंग जो है वो काफ़ी नर्वस होती है इंटरव्यू के लिए और ख़ास तौर पर चैंग भी वहाँ होता है। रिपोर्टर्स कहते हैं कि लगता है इन दोनों के दरमियान कोई झगड़ा चल रहा है, आज अगर कोई सवाल ना भी हुआ तो हमें लिखने के लिए एक अच्छी खासी रिपोर्ट मिल जाएगी इन दोनों के झगड़े पर ही, इंटरव्यू की तो ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। खैर इंटरव्यू जो है वो स्टार्ट हो जाता है और उनके जो इंटरव्यूअर होती है वो फॉरेन प्लेयर्स के बारे में पूछती है कि आपको क्या लगता है उनका हमारी इंडस्ट्री में होना कैसा है। यायो कहती है कि सभी बुरे नहीं हैं, आप हीरो फ्रेंड को देख लें, कुन को देख लें। और चैंग जो है उसका जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो यायो से काफ़ी अलग होता है। खैर इन लोगों की इसी बारे में बात चल रही होती है और वो कहती है कि हमने सुना है कि सब लोग उनका बाइकआउट कर रहे हैं, जिस पर चैंग उन्हें कहता है कि भाई सेल्फ डिसिप्लिन तो होना ही चाहिए। यही बात चल रही होती है, कोई इतनी ख़ास गेम से रिलेटेड ही बातें होती हैं। हाँ बाद में जाकर एक ख़ास बात वो ये होती है, रिलेशनशिप पर बात आ जाती है और यायो जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू खुलकर बताती है, जिस पर इंटरव्यूअर कहती है लगता है स्माइलिंग का पॉइंट ऑफ व्यू सबसे अलग है। खैर वो कहती है कि मैं उम्मीद करती हूँ सब लोग जो हैं वो अपने बिहेवियर में ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। चैंग कहता है मैं तो पहले से ही इतना अच्छा हूँ। यायो से देख रही होती है और वो कहते हैं मेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम मुझे अपनी पूरी ज़िंदगी में ट्रस्ट कर सकती हो, रिस्क ले सकती हो इस चीज़ का। जिस पर वो पूछती है कि क्या आप दोनों ने कभी अपने सर्कल में रिलेशनशिप के बारे में सोचा है, जिस पर चैंग उसे कहते हैं क्यों नहीं, ऐसा पॉसिबल है। यायो उसके स्ट्रेट जवाबों को सुनकर काफ़ी हैरान हो जाती है और वो यायो को कहता है क्यों ऐसा नहीं हो सकता क्या। आ, सब रिपोर्टर्स जो हैं उसके इस बिहेवियर पर काफ़ी हंस रहे होते हैं। सबको समझ आ रही होती है कि चैंग क्या करने की कोशिश कर रहा है और यायो बेचारी यही कहती है कि मुझे नहीं पता। उसके बाद हम देखते हैं कि इंटरव्यू जो है वहीं पर ख़त्म हो जाता है और वॉशरूम में रेस्ट रूम में जो रिपोर्टर्स हैं वो बात कर रही होती हैं और कहती हैं कि हमें लगता है कि चेसमैन और स्माइलिंग के बीच ज़रूर कुछ चक्कर चल रहा है, जिसे स्माइलिंग जो है वहीं पर छुप कर सुन रही होती है। वो कहती हैं कि बस अब हमें वेट करना है, वो इसको ऑफिशियल अनाउंसमेंट कब करेंगे। शाम हो जाती है, हम देखते हैं कि बस में स्माइलिंग होती है और वो सोच रही होती है इसी बात के बारे में। वो टाइम देखती है नौ बजने में एक घंटा रह जाता है और वो सोच रही होती है उन सब टाइम्स को। फर्स्ट टाइम वो चैंग से कब मिली, फिर इनकी जितनी भी बातें हुई कुछ रिलेशनशिप से रिलेटेड, फिर उसने एक टाइम पे स्माइलिंग को उठा कर लेकर आया था, सारे स्वीट मोमेंट्स जब उसने अपना जैकेट उसको उड़ा दिया था बारिश में, और जब सब कह रहे थे कि तुम जानबूझ के स्माइलिंग से हार गए हो। एंड यायो ने जब धीमे से उसे कहा था कि मैं नहीं चाहती तुम मुझसे मिलने जाओ, और जब उसने उसको हौसला दिया था कि सब ठीक हो जाएगा, परेशान मत हो, और उसकी फ्रेंड की बात नहीं कि मुझे पता है लूसी चैंग तुम्हें ज़रूर पसंद करता है, चैंग का केयरिंग एटीट्यूड, उसका ख्याल रखना, ये सब चीज़ें याया को याद आ रही थी और वो मुसलसल सोच रही थी कि अब मैं क्या करूँ। तभी हम देखते हैं कि उसे चैंग की वो बात भी याद आती है जब वो कहता है मैं डर गया था कहीं मैं तुम्हारे लिए नर्म ना पड़ जाऊँ। और फिर मार्केट वाले सीन वो हम कैसे भूल सकते हैं। और आज तो फिर चैंग ने खुल्लम खुला इसको प्रपोज भी कर दिया था। यायो इन्हीं सोचों में गुम होती है कि बेस कैंप आ जाता है। यहाँ हम देखते हैं बेस कैंप में सभी लोग मौजूद हैं, अपना अपना काम कर रहे हैं, सब अपने अपने हिसाब से लगे हैं, लेकिन चैंग वहाँ पर मौजूद नहीं है। काफ़ी टाइम से वो गायब है। यायो टाइम देखती है, अभी साढ़े चार मिनट बाकी होते हैं। वो सोच रही होती है कि नौ बजे तो टाइम होने वाला है, तभी चैंग की गाड़ी की आवाज़ आती है और वो भागी भागी बाहर आती है, जिसे देखकर चैंग उसे टाइम देखकर बताता है कि इतना टाइम रह गया है। वो कहती है कि मैंने नहीं उम्मीद की थी तुम आते ही मुझे टाइम का बोलोगे। खैर चैंग उसे पूछता है कि तुम्हारा जवाब क्या है, मुझे जवाब चाहिए। और वो कुछ बोल नहीं पाती है। तभी उसे चैंग के कोट में वही बिल्ली नज़र आती है जो ताइलुन की है और वो कहती है ये। चैंग कहते हैं हाँ डी क्यू फाइव का बेस कैंप यहाँ से थोड़ा दूर था, लेकिन मैंने इसको यहाँ लाना मैनेज कर ही लिया है। अब तुम्हारे पास बस तीस सेकंड है, मुझे जवाब चाहिए। अगर मज़ीद तीस सेकंड तक मैं यूं ही सिंगल रहा तो फिर इस बिल्ली का फ्यूचर तुम्हें बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है, इसका क्या होगा। जिस पर वो भागकर उसके गले लग जाती है। बिल्ली भी चैंग के कोट में ही होती है और यावे कहती है तुम मुझे हक क्यों नहीं करे, जिस पर चैंग जो है उसे हक कर लेता है। बड़ा क्यूट स्वीट सा मोमेंट होता है। और वो कहती है इस तरह से क्या देख रहे हो, जिस पर चैंग उसे कहता है बिल्ली भी मेरी और लड़की भी मेरी, मैं क्यों ना देखूँ, मैं जैसे चाहे देखूँ। खैर वो कहती है तुम एक अच्छे आदमी नहीं हो, तुमने एक बिल्ली को यरगवाल बनाया, होस्टेज बनाया मुझे बनाने के लिए। जिस पर चैंग स्माइल करता है और कहता है अगर ये मैं ना करता तो क्या आज तुम मुझे हक कर रही होती। खैर ये स्वीट मोमेंट्स मोमेंट्स ख़त्म हो जाते हैं और हम देखते हैं कि याया की फ्रेंड जो है वो सो रही है और वो उसको कॉल करके बताती है कि दाबिंग को एक भाई मिल गया है। उसकी फ्रेंड के लिए ये कोई सरप्राइजिंग न्यूज़ नहीं होती, बट यायो उसे कहती है अगर तुम बीस मिनट में यहाँ ना आई तो मैं तुम्हें एक बहुत बड़ी खबर जो देने वाली हूँ वो नहीं दूंगी। जिस पर वो उठकर जल्दी जल्दी तैयार हो जाती है। भाई उसे भी तो गॉसिप की नई खबर चाहिए। यहाँ हम देखते हैं कि दाबिंग और न्यू जो वो बिल्ली उनके पास आई है वो काफ़ी खेल रहे होते हैं और याया और उसकी फ्रेंड चिनियांग जो है वो उनको देख रहे होते हैं। वो पूछती है कि भाई तुमने मुझे ये दिखाने के लिए सुबह सुबह जगा कर बुलाया है। और वो कहती है कि मुझे तुम्हें ये बताना तो नहीं चाहिए क्योंकि अगर ये कोर्ट में यूज़ हो गया तो हम फंस जाएंगे, लेकिन मैं तुम्हें ये बताना चाहती हूँ कि ये वही बिल्ली है जो ताइलुन किया और हमारे कैप्टन ने मैनेज किया किसी तरह। इसका नाम स्केलियन है, वो इसे यहाँ पर लेकर आए हैं और मुझे नहीं पता उसने इसके पैसे भी दिए हैं या नहीं। उसकी फ्रेंड सुन रही होती है और वो कहती है कि मैंने इसका नाम भी रखा है, जिस पर उसकी दोस्त कहती है इसके दो मालिक क्यों हैं। वो कहती है क्योंकि मुझ में और मेरे कैप्टन के बीच में कुछ इस तरह का रिलेशन है कि हमारी चीज़ एक ही है। जिस पर वो काफ़ी सरप्राइज़ हो जाती है कि ये क्या बात हो रही है। उसकी फ्रेंड काफ़ी हैरान हो जाती है। वो कहती है कि ऊंचा मत बोलो, सब सुन लेंगे।
देन हम देखते हैं कि क्या तुम्हें हवा में तालियां सुनाई दे रही हैं, यही तालियां तुम्हारे मुंह पर पड़ने वाली हैं। जिस पर वो कहती है सीरियसली ऐसा होता है। खैर हम देखते हैं कि जिनियांग जो है इस सबसे काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है और कहती है तुमने तो मार्का मार लिया है। और वो कहती है कि हमारे कैप्टन ने इस बिल्ली का इस्तेमाल किया मुझे मनाने के लिए, और उसने कहा है कि हम लोग अभी ट्रायल पर हैं, तुम चेक करो मैं अच्छा आदमी हूँ या नहीं। जिस पर उसकी दोस्त कहती है क्या तुम लोग नॉर्मल वे में डेटिंग नहीं कर सकते, ये क्या तरीका है, एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, अगर तुमने उसे पास ना किया तो ये सब टाइम जो है तुम रिटर्न कर पाओगी। जिस पर यायो जो है वो बस सोच के रह जाती है। यहाँ हम नीचे देखते हैं बेस कैंप में चैंग जो है बैठा होता है और वो किसी से बात कर रहा होता है कि चैंग कहता है कि हमारा कर्फ्यू नहीं है, क्यों ना एक मैच हो जाए। उसी टाइम हम देखते हैं कि यायो वहाँ पर आ जाती है और वो उसे पूछती है किससे बात कर रहे हो, और जिसे वो कहता है एक सोशल कॉन्टैक्ट से बात कर रहा हूँ। यायो कहती है किस तरह का कॉन्टैक्ट है, लोग तो तुम्हारा नाम भी बिल बोर्ड पर लाइटिंग में लगाकर घूमते हैं। खैर ये थोड़ा सा जेलस हो रही होती है। वो उसे बताता है कि ये जो कुछ भी आ, मामला हुआ है उससे क्लब्स जो हैं काफ़ी स्ट्रिक्टनेस कर रहे हैं। मैं तो बस हीरो फ्रेंड को जो है इस तरह मैच के लिए पूछा था जैसे एक फ्रेंड को ड्रिंक के लिए पूछा जाता है। आज के बाद जो है क्लब्स के दरवाजे रात के बेस कैंप्स के दरवाजे रात के बाद दस बजे के बाद बंद कर दिए जाएंगे, सब पर कर्फ्यू लग गया है और स्ट्रिक्टनेस हो गई है। जिस पर वो कहती है इसीलिए एजे जो है जिन यांग से दूर है। वो रूही को पूछती है कि वो कहता है कि भाई आप लोगों के लिए ऐसा कुछ नहीं करना होगा, और वो कहती है कि हमारा ये जो शूटर है ये दूसरे बंदे के साथ ड्रिंक करने का सोच रहा है, जिस पर चैंग उसका हाथ पकड़ लेता है। यायो काफ़ी सरप्राइज हो जाती है क्योंकि सामने रूही भी होता है और उसे समझ नहीं आ रही होती वो क्या करे। वो उसे कहती है लूसी चैंग मेरा हाथ छोड़ो, जिस पर वो कहते हैं नहीं मैं नहीं छोड़ूंगा। खैर यायो को डर लग रहा होता है कि कहीं रूही ये सब कुछ ना देख ले, और वो काफ़ी ट्राई करने के बाद अपना हाथ छुड़वा लेती है उससे। चैंग काफ़ी ज़्यादा हंस रहा होता है उसकी सिचुएशन पर। खैर यायो जो है हाथ छुड़वा कर रूही के पास चली जाती है और कैट के साथ खेलने लग जाती है और चैंग उसे मैसेज करता है क्या तुम्हें भूख लगी है, तुम्हारी लिटिल पैली को देखा ना जाए। और वो यायो के एक्सप्रेशंस देख रहा होता है कि वो ये मैसेज देखकर क्या कहती है, और उसे कहते हैं तुम्हारे हाथ भी बहुत सॉफ्ट हैं। यायो उसे देखती है और उसे कहती है तुम बहुत ही ज़्यादा आवारा हो गए हो। खैर यहाँ हम देखते हैं कि वो अपने रूम में वापस आई है, दोनों बिल्लियाँ जो हैं वो खेल रही हैं। यायो को वो काफ़ी ज़्यादा क्यूट लगती हैं और वो अपना मोबाइल निकाल कर उनकी पिक्चर क्लिक कर लेती है और हम देखते हैं वो ये पिक्चर जो है वो लूसी चैंग को भेज देती है और कहती है कि बिल्लियों की भी लाइफ मुझसे ज़्यादा बेटर है, एटलीस्ट वो अपनी वाइफ को कडल करके सो तो सकते हैं। मैं तो आ, हम लोग को तो प्रो गेमर्स को तो बस अपनी गेम को और एरिना को ही कडल करके सोना होता है। खैर लूसी चैंग से अपनी ये बात करने के बाद वो देखती है नोटिफिकेशन आया हुआ है कि सभी को दस बजे के बाद से बेस कैंप से निकलना अलाउ नहीं है।
काफ़ी गॉसिप चल रहा होता है कि सभी प्लेयर्स जो हैं उनको अपनी गेम को ही फोकस करना चाहिए और एजे और जिन यांग जो हैं उनका जो मामला आ जाता है क्योंकि एजे की भी गर्लफ्रेंड है और सब लोग कहते हैं कि प्रो गेमर्स की गर्लफ्रेंड्स नहीं होनी चाहिए और वो काफ़ी जिन यांग को जो है प्रूफ भी ले आते हैं कि एजे की लाइव स्ट्रीम में भी हमने साया देखा था और उसकी गर्लफ्रेंड इस तरह की है, इस तरह की है। यायो कहती है कि मेरी फ्रेंड को इसमें क्यों इन्वॉल्व किया गया है। फैंस जो हैं उन्होंने पिक्चर्स भी ली होती हैं कि स्माइलिंग के साथ एक लड़की है, वही एजे के बेस कैंप में जाती है, ब्यूटीफुल है, रिच है, उसका बैग इतना महंगा है, उसके जूते इतने महंगे हैं। सब लोग जो है कह रहे होते हैं कि ये एजे को लूट रही है। यायो से मैसेज करती है कि तुम ये सब मत पढ़ना, तुम्हें बुरा लगेगा और किसी से झगड़ा मत करना। उसके बाद हम देखते हैं कि यायो को अपना और चैंग का रिलेशनशिप याद आ जाता है और वो कहती है कि मेरा प्योर रिलेशनशिप भी जो है इस सब की वजह से ख़राब हो रहा है। सिंगल रहना कितना ज़्यादा ईजी होता है। एजे जो है लाइव स्ट्रीम कर रहा था और लोगों को कहता है कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप लोग जो कुछ भी बकवास कर रहे हैं, आप लोग हेटर्स बन गए हैं, आपको बोलने से पहले सोच लेना चाहिए, जो कुछ भी आपके माइंड्स में है सब कुछ गलत है। आ, मैं तो आपको ये कहूँगा मेरा कीबोर्ड भी मुझे मेरी गर्लफ्रेंड ने गिफ्ट किया है, वो मुझे बिल्कुल भी लूट नहीं रही है, बल्कि मैंने उसका पीछा किया था, मैं हमेशा उसके पास जाता हूँ। आप में से कोई भी पिक्चर लेके उसकी आंखों में मेरे लिए प्यार है तो मुझे ज़रूर भेजें, मैं थैंकफुल रहूँगा। उसकी टीम भी ये देख रही होती है और वो कहता है कि उसके होने या ना होने से हम लोग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी हमारी ट्रेनिंग में। और तभी जो है जिनियांग वहाँ आ जाती है और देख रही होती है, लोग उसके बारे में भी कमेंट्स कर रहे होते हैं। वो पहले थोड़ा इग्नोर करती है लेकिन हम देखते हैं बाद में वो आ गई है और वो कहती है ओहो एजे क्या तुम मुझे पाल रहे हो, मुझ पर पैसे लगा रहे हो। खैर वो लोगों को बताती है ना मेरी शूज़ फेक है ना मेरा बैग फेक है, मैंने बहुत ही एक्सपेंसिव जगह से ये सब कुछ लिया है, काफ़ी बताती है। एंड हालांकि इसने ये सब कुछ खुद ही लिया होता है लेकिन वो एजे का नाम लेती है और अपनी कार की कीज़ दिखाती है और बताती है ये इतनी महंगी है, ये भी मुझे एजे ने गिफ्ट की है। इस पर एजे जो है काफ़ी सरप्राइज्ड होता है और वो कहती है क्यों अब आप लोग खुश हो गए हैं, खुश हो गए कि मैं वाकई इसको लूट रही हूँ। खैर वो बता देती है और एजे जो है शॉक्ड होता है। वो कहती है कि मैं आज के बाद एजे को कभी नहीं छोड़ूंगी, हमेशा उसके साथ रहूँगी, ज़िंदगी का रास्ता जैसा भी हो हमेशा उस पर इसके साथ रहूँगी। और हम देखते हैं कि एजे फर्स्ट टाइम इतना ज़्यादा जो है सरप्राइज हो जाता है और जिनियांग वहाँ से चली जाती है। एजे अपने टीम मेंबर्स को कहते हैं बकवास बंद करो, ऑलरेडी मामला इतना ज़्यादा ख़राब हो गया है। और वो सबको कहते हैं कि इसकी बातों पर बिल्कुल यकीन ना करें, आपको पता भी है वो कार कितनी महंगी है, मेरी तो इतनी पे भी नहीं है। यायो से मैं मैसेज करती है कि भाई तुमने तुम तो आज छा गई, तुमने गॉसिप को डोमिनेट ही कर दिया, सबको दबा कर रख दिया। और जिस पर वो कहती है कि तो फिर आज के बाद मुझे क्वीन कहना स्टार्ट कर दो। वेल uh, इसका एटीट्यूड तो बहुत ही ज़बरदस्त है। देन हम देखते हैं यायो सोने की कोशिश कर रही होती है बट उसका मोबाइल जो है वो बजने लगता है। लूसी चैंग का मैसेज आया होता है और वो उसे कहता है क्या तुम सो रही हो। यायो उसे कहती है कि पाँच मिनट पहले मैं तुम्हारे साथ वहाँ बैठकर खेल रही थी और अभी तुम मुझे मैसेज करके पूछ रहे हो, क्या तुम मुझे इतना मिस कर रहे हो? चैंग उसे कहते हैं मैं तुम्हें बहुत ही ज़्यादा मिस कर रहा हूँ। यायो देखकर काफ़ी हंसती है। चैंग देखते हैं सभी लोग अपने काम में बिजी हैं और वो उसे कहता है क्या तुम्हें प्यास लगी है, जिस पर यायो कहती है नहीं मुझे बिल्कुल भी प्यास नहीं लगी, लेकिन वो किसी की बात सुनने वाला कहाँ है। वो सबको कहता है कि मैं यायो को जो टोंग याओ को पानी देने जा रहा हूँ। सब लोग उसकी बात पर काफ़ी हैरान होते हैं, भाई कैप्टन खुद जा रहे हैं इस लड़की को पानी देने, ये कब हो गया। खैर चैंग वहाँ से आ जाता है और स्टेयर्स पर भागता हुआ ऊपर आ जाता है। डोर नॉक करता है, यायो दरवाज़ा खोलती है और उसे कहती है कि तुम यहाँ कैसे, काफ़ी स्मार्ट प्ले करती हो, ऊपर ही मीन्स आ गई, जिस पर चैंग उसे बताता है कि मैंने उन्हें कहा कि मैं तुम्हारे लिए पानी लेकर आया हूँ और इसी के साथ जो है वो उसके रूम में आ जाता है। तोंगया जो है वो टर्न करती है और आगे आने की कोशिश करती है, बट चैंग जो है उसे घेर लेता है और उसे पूछता है कि क्या तुमने मुझे मिस किया। याओया के पास कोई आंसर नहीं होता है इसके सडन एक्शन का और वो एक मिनट के लिए हैरान हो जाती है और वो उसे अपना प्रॉब्लम डिस्कस करती है कि सबको पता चल गया एजे और उनके बारे में और लोग इतनी बुरी बातें कर रहे हैं, एक प्लेयर के लिए नॉर्मल रिलेशनशिप रखना इतना मुश्किल क्यों हो गया है। चैंग उसकी बातें सुन रहा होता है और वो कहती है कि एजे की लोग कह रहे हैं कि जिनियंग की वजह से एजे की परफॉर्मेंस ख़राब हो रही है, उसकी ट्रेनिंग ख़राब हो रही है और उसके पैसे और ये सब। चैंग कहता है तो इन सब बातों की वजह से तुम मेरे से क्यों नाराज़ हो, मुझ पर क्यों गुस्सा कर रही हो। वो वहाँ से जाने लगती है, लेकिन हम देखते हैं कि चैंग उसे पकड़ लेता है और यायो उसे दिखाती है मोबाइल पर कि देखो लोग कह रहे हैं कि अच्छी बात है चैंग अभी तक सिंगल है, क्योंकि अगर उसकी लाइफ में भी कोई लड़की होती तो वो भी उसे अपने करियर पर फोकस नहीं करने देती और उसको अफेक्ट करती, उसके प्रोफेशनल स्टेटस को अफेक्ट करती। चैंग कहता है इन सब की बातों को दिल पर क्यों ले रही है, इनकी वजह से तुम मेरे साथ गलत क्यों कर रही हो। और वो कहती है हो सकता है ये तुम्हें ज़्यादा सूट करता हो, तुम सिंगल रहो और सबके मिस्टर परफेक्ट रहो, लोग तुम्हें यूं ही चाहते रहें। चैंग उसकी बातों पर काफ़ी हंस रहा होता है कि ये लड़की दूसरों की बातों को इतना सीरियस क्यों लेता है लेती है और वो कहता है नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, तुमसे प्यार करना मेरा अपना फैसला था और जो भी हो रहा है अच्छा है या बुरा ये बाद में देखेंगे, लेकिन अगर तुम चाहोगे तो हम इसे पब्लिक भी नहीं करेंगे। और यायो कहती है कि रियली, और वो कहता है कि मैंने पहले रूल तोड़ा है तो हम देखेंगे जो भी है लास्ट तक मैं तुम्हारे लिए जिम्मेदार रहूँगा, जो भी होगा मैं तुम्हें हमेशा प्रोटेक्ट करूँगा। वो उसे बताता है, कहता है कि मैं हूँ जो तुम्हें इस सिचुएशन तक लाया और तुम्हें परेशान किया, तुम फिक्र मत करो, मैं लास्ट तक जो है तुम्हारी जिम्मेदारी उठाऊंगा और तुम्हें सब सिचुएशन से निकालूंगा और तुम अपने प्रोफेशन के बारे में काफ़ी सीरियस हो और मुझे ये एटीट्यूड बहुत ही क्यूट लगता है। खैर वो उसे क्यूट से किसी करता है और कहता है कुछ उल्टा तो नहीं सोच रही, जिस पर जो है याया उसे मार कर रूम से निकाल देती है और कहती है चले जाओ यहाँ से, और उसे गुड नाइट बोल देती है। चैंग वहाँ से स्माइल करता हुआ आ जाता है और याया जो है वो दरवाज़ा बंद कर लेती है।
उसके बाद हम देखते हैं कि चैंग नीचे बेस कैंप में आ गया है। फैटी उसे कहते हैं कि इतना ज़्यादा टाइम लग गया आपको उसे पानी देने में, जिसे वो कह, जिसके लिए वो कहता है कि भाई उसने दरवाज़ा खोलने में इतना ज़माना लगा दिया कि मुझे इतना टाइम लग गया। फैटी कहते हैं कि उसकी इतनी हिम्मत, उसने हमारे कैप्टन को इतना ज़्यादा वेट करवाया और पानी भी मंगवाया, जिस पर चैंग कहता है उसकी बहुत हिम्मत है और वो इसके साथ ही स्माइल कर देता है। नेक्स्ट डे हम देखते हैं टीम वाई क्यू सी बी का मैच है टीम अल्फ़ा के साथ। ये वैसे हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसमें अहम बात यह है कि स्माइलिंग खुद ये मैच देखने के लिए आई भी होती है। फैंस उसे देखकर काफ़ी खुश होते हैं और उसे पूछते हैं कि आप आज खेल रही हैं, जिस पर वो बताती है नहीं, मैं टीम वाई क्यू सी बी का मैच देखने आई क्योंकि इसके बाद हमारा भी इनके साथ मैच है, तो मैं इसे पर्सनली देखने आई हूँ और ऑब्जर्व करने आई हूँ। और किसी ने चैंग के नाम का लाइट बिल बोर्ड डाला होता है और याया कहती है कि आप लोग इस हद तक कैसे चले जाते हैं। खैर हम देखते हैं कि फैंस उसका ऑटोग्राफ मांगते हैं, जिस पर वो कहती है कि बिल्कुल मैं आपको ऑटोग्राफ दूंगी, लेकिन मेरे फेस को ब्यूटीफाई करना मत भूलिएगा। तभी हम देखते हैं कि फैंस उसके साथ सेल्फीज बनवा रहे होते हैं, काफ़ी अच्छा टाइम होता है और उसकी फ्रेंड जो है वो भी वहाँ आ जाती है और कहती है कि मैं भी आज के बाद जब मुझे टाइम मिलेगा एजे का हर मैच देखूंगी और उसे कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगी और हमेशा फर्स्ट टाइम फर्स्ट रो में बैठ कर देखूंगी। दोनों फ्रेंड्स की यही बातें हो रही होती हैं। वो कहती है कि लोग कह रहे हैं कि मेरी प्रेजेंस से वो सुनती हैं कि लोग पीछे से उनके बारे में काफ़ी मीन कमेंट कर रहे होते हैं, जिस पर याया जो है उसे कहती है फ़िक्र मत करो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। और वो याया को कहती है तुम्हारे पास तो वैसे भी कुछ नहीं है, तुम चुप ही रहो। तभी हम देखते हैं चैंग भी वहाँ खड़ा स्माइल कर रहा होता है और याया को देख रहा होता है। स्माइलिंग जो है वो अपनी सबसे फर्स्ट फ़ैन को वहाँ पर देखती है और वो काफ़ी एक्साइटेड होती है उसकी फ़ैन और बहुत खुश होती है कि ये स्माइलिंग है, ये हमें सबसे पहले मिली थी ज्वाइन करने से पहले, और वो उसको याद करवाती हैं। स्माइलिंग को काफ़ी ज़्यादा खुशी हो रही होती है अपने फैंस को देखकर। उन्होंने उसके लिए पम्फलेट्स भी जो हैं वो भी रखवाए होते हैं और वो उनको बांट रही होती हैं। जिनियंग ये सब देखकर काफ़ी खुश हो रही होती है और याया भी काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। वो उनके भी उनको भी ऑटोग्राफ देती है और उसकी फैंस जो हैं वो चली जाती हैं, कहती हैं हम आपको हमेशा सपोर्ट करेंगे। जिस पर उसकी दोस्त कहती है कि क्या सीन था भाई, अब मुझे कहना ही पड़ेगा, तुम्हारे पास वाकई कुछ है। चैंग भी कहते हैं किसी इडियट की तरह स्माइल कर रही है। वो उसको मैसेज करती है चैंग को कि मैं अपनी फैंस के साथ मिली, उन्होंने अपने हाथों पर बैंड्स भी बांध रखे थे मुझे सपोर्ट करने के लिए, मैंने पिक्चर्स भी ली, वो सब कुछ उसे बता रही होती है। जिस पर चैंग कहता है मैंने देख लिया, अपना सर उठा कर देखो। याया देखती है चैंग सामने खड़ा हाथ हिला रहा होता है और वो काफ़ी हैरान होती है ऐसे देखकर। उसकी फ्रेंड कहती है लो जी तुम्हारा हस्बैंड भी आ गया, पर्सनली तुम्हें विजिट करने आया है, यहाँ मेरे स्टूपिड एजे को देख लो, वो अपने टीममेट्स के साथ बातों में बिजी है। लोग चैंग को देख लेते हैं और उसकी तरफ इशारा करते हैं और काफ़ी बातें हो रही थी, वो कितना हैंडसम है, कितना कूल है, कितना ज़बरदस्त है। याया को ये अच्छा नहीं लग रहा होता है और वो उससे बात करती है। चैंग उसे कहते हैं कि मुझे कहीं जाना है, आ, मेरे पीछे से किसी के साथ फ्लर्ट मत करना और तुम्हें किसी लड़की के साथ भी फ्लर्ट करने की इजाज़त नहीं है।
वो यायो को मैसेज करता है और वो मैसेज देखकर एकदम से हैरान होती है कि भाई लड़कियों के साथ मैं क्यों फ्लर्ट करने लगी। खैर, हम देखते हैं कि चैंग वहाँ से चला गया और यायो वहीं पर मैच देखने के लिए बैठी हुई है। ये एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, like कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.